हाय फ्रेंड्स, मैं Pinky Edu Hub online classes में आपका स्वागत करती हूँ। मैं आपको राजस्थान gk के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस के बारे में अध्ययन करवा रही हूँ। आज हम इसमें सिंचाई परियोजनाएँ से संबंधित क्वेश्चन के बारे में पढ़ेंगे। तो इसमें आपका सिंचाई परियोजना का पहला क्वेश्चन है, फर्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में नए संभर के चुनाव में से किस मानदंड को सर्वाधिक भारीता दी जाती है? राजस्थान में नए जल संभर के चुनाव में से किस मानदंड को सर्वाधिक भारीता महत्व दी जाती है? क्षेत्र जिसमें पेयजल की विकट कमी हो, ऐसे क्षेत्र जिसमें पेयजल की विकट कमी हो, किसको महत्व दिया जाता है? ऐसे क्षेत्रों को महत्व दिया जाता है जहाँ पे पेयजल की विकट कमी हो। नेक्स्ट क्वेश्चन, तीन चालू योजनाएँ, तीन चालू योजनाओं के समामेलन से प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना ने जन्म लिया। इन तीन योजनाओं का क्या नाम था? ऐसी तीन योजनाएँ जो समामेलन से प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना ने जन्म लिया, इन तीन योजनाओं के क्या नाम है? त्वरित सिंचाई लाभ कार्यक्रम, समन्वित जल ग्रहण प्रबंध कार्यक्रम और खेत पर जल प्रबंधन। तीन नाम कौन-कौन से हैं योजनाओं के जो प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई, सिंचाई योजना ने जन्म लिया? वो पहला नाम है आपका त्वरित सिंचाई लाभ कार्यक्रम, दूसरा नाम है समन्वित जल ग्रहण प्रबंध कार्यक्रम और तीसरा नाम है खेत पर जल का प्रबंधन। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में किस परियोजना में प्रथम बार फव्वारा सिंचाई व्यवस्था को आवश्यक बनाया गया? राजस्थान में किस परियोजनाओं में प्रथम बार फव्वारा सिंचाई व्यवस्था को आवश्यक बनाया गया? तो कौन सा है वो? नर्मदा कैनाल परियोजना। कौन सी परियोजना है? नर्मदा कैनाल परियोजना। नेक्स्ट क्वेश्चन, 11 जनवरी 2019 को 11 जनवरी 2019 को रेणुका जी बहुउद्देशीय बांध परियोजना हेतु समझौते पर हस्ताक्षर करने वाले राज्यों का उपयुक्त समूह है। कौन कौन से राज्यों का उपयुक्त समूह है? हरियाणा, राजस्थान, उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड। कौन कौन से राज्य हैं? हरियाणा, राजस्थान, उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंदिरा गांधी मुख्य नहर की लंबाई क्या है? जो इंदिरा गांधी मुख्य लहर, नहर की लंबाई क्या है? 445 किलोमीटर। कितनी लंबाई है? 445 kilometre. Next question, Rajasthan feeder नहर राजस्थान के किस ज़िले में प्रवेश करती है? तो हनुमानगढ़ ज़िले में प्रवेश करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पिपलवाड़ा लिफ्ट सिंचाई योजना, पिपलवाड़ा लिफ्ट सिंचाई योजना अवस्थित है। कहाँ पर अवस्थित है? सवाई माधोपुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा जिला वाटरशेड निरांचन परियोजना के अंतर्गत आता है? कौन सा जिला वाटरशेड निरांचल परियोजना के अंतर्गत आता है? जोधपुर। कहाँ पे आता है? जोधपुर ज़िले में। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सी लिफ्ट नहर इंदिरा गांधी नहर पर बनाई गई पहली लिफ्ट नहर थी? कौन सी लिफ्ट नहर इंदिरा गांधी नहर पर बनाई गई पहली लिफ्ट नहर थी? कंवरसेन लिफ्ट नहर। कंवरसेन लिफ्ट नहर जो है इंदिरा गांधी नहर पर बनाई गई पहली लिफ्ट नहर थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान का धन्या सागर कहा जाने वाला क्षेत्र सिंचाई के लिए पानी कहाँ से लाता है? जो राजस्थान का धन्या सागर कहा जाने वाला जो क्षेत्र है, सिंचाई के लिए वो पानी कहाँ से लेता है? तो वो पानी कहाँ से लेता है? गंग नहर से। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में मरुस्थलीकरण के प्रसार को रोकने के लिए किस नहर के निकट हरित पट्टिका का विकास किया गया है? राजस्थान में जो मरुस्थलीकरण के प्रसार को रोकने के लिए किस नहर के निकट हरित पट्टिका का विकास किया गया है? इंदिरा गांधी नहर, इंदिरा गांधी नहर में। नेक्स्ट क्वेश्चन, शेखावटी के अंतः प्रवाही, शेखावटी के अंत प्रवाही क्षेत्र में निर्मित कच्चे जल स्रोत को किस नाम से जाना जाता है? नाड़ा। नेक्स्ट क्वेश्चन, जाखम बहुउद्देशीय परियोजना राजस्थान के कौन से ज़िले में स्थित है? जाखम बहुउद्देशीय परियोजना राजस्थान के कौन से ज़िले में स्थित है? प्रतापगढ़ ज़िले में। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसरदा सिंचाई, इसरदा सिंचाई परियोजना कहाँ पर स्थित है? इसरदा सिंचाई परियोजना सवाई माधोपुर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस नदी से ढोलपुर लिफ्ट सिंचाई परियोजना को पानी मिलेगा? किस नदी को ढोलपुर लिफ्ट सिंचाई परियोजना से पानी मिलेगा? चंबल नदी को। नेक्स्ट, सेई परियोजना का संबंध किस बाँध से है? सेई परियोजना का संबंध किस बाँध से है? जवाई बाँध से। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य की बहुउद्देश्य नदी घाटी परियोजनाओं में सबसे बड़ी परियोजना कौन सी है? राज्य की जो बहुउद्देश्य नदी घाटी परियोजना है उसमें सबसे बड़ी परियोजना कौन सी है? भाखड़ा नांगल परियोजना। भाखड़ा नांगल परियोजना क्या है? बहुउद्देश्य नदी घाटी परियोजनाओं में सबसे बड़ी परियोजना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नोहर नहर परियोजना, नोहर नहर परियोजना को किस स्रोत से जल मिलता है? रावी व्यास। कौन से स्रोत से जल मिलता है? रावी व्यास। नेक्स्ट, राजस्थान राज्य में पानी लेखा परीक्षा का मुख्य उद्देश्य क्या है? राजस्थान में पानी लेखा परीक्षा का मुख्य उद्देश्य क्या है? जल संबंध संरचनाओं की प्रभावोत्पादकता, रख रखाव और सुरक्षा। क्या उद्देश्य है? जल संबंध संरचनाओं की प्रभावोत्पादकता, रख रखाव और सुरक्षा। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश व राजस्थान की संयुक्त बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना कौन सी है? मध्य प्रदेश व राजस्थान की संयुक्त बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना कौन सी है? चंबल परियोजना। कौन सी परियोजना है? चंबल परियोजना। नेक्स्ट, राजस्थान की कौन सी शक्ति परियोजना राज्य के साझे स्वामित्व में है? राजस्थान की कौन सी शक्ति परियोजना राज्य के साझे स्वामित्व में है? तो वो है माही परियोजना। नेक्स्ट, गर गरदड़ा वृहद पेयजल परियोजना राजस्थान के किस जिले से संबंधित है? गरदड़ा बृहद पेयजल परियोजना राजस्थान के किस जिले से संबंधित है? तो बूंदी जिले से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पश्चिमी राजस्थान में सिंचाई हेतु किस नहर परियोजना का विकास किया गया? पश्चिमी राजस्थान में सिंचाई हेतु किस नहर परियोजना का विकास किया गया? इंदिरा गांधी नहर परियोजना। इंदिरा गांधी नहर परियोजना। नेक्स्ट क्वेश्चन, जिलों के समूह में से किस समूह में इंदिरा गांधी नहर का पानी केवल पीने के उद्देश्य के लिए उपयोग में लाया जाता है? तो वो है झुंझुनू, सीकर, नागौर और बाड़मेर। झुंझुनू, सीकर, नागौर और बाड़मेर। नेक्स्ट, राजस्थान में इंदिरा गांधी नहर का प्रवेश, राजस्थान में इंदिरा गांधी नहर का प्रवेश बिंदु में कौन सा जिला है? तो वो है हनुमानगढ़। नेक्स्ट क्वेश्चन, राणा प्रताप सागर सिंचाई परियोजना किस नदी पर स्थित है? राणा प्रताप सागर सिंचाई परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो चंबल नदी पर स्थित है। राजस्थान में भारत के सतह जल का लगभग उपलब्ध प्रतिशत हिस्सा है। कितना प्रतिशत हिस्सा है? एक पॉइंट एक छः प्रतिशत, एक पॉइंट एक छः प्रतिशत। नेक्स्ट, इंदिरा गांधी नहर का कौन सा उद्गम बांध है? इंदिरा गांधी नहर का कौन सा उद्गम बांध है? हरी के जे बेजार, हरी के बेजा बैराज, हरी के बैराज। इंदिरा गांधी नहर का कौन सा उद्गम बांध है? हरी के बैराज। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्रीय भूजल केंद्रीय भूजल बोर्ड की रिपोर्ट 2011 के अनुसार राजस्थान में सुरक्षित जल भंडार वाले विकास खंडों की संख्या है 25। केंद्रीय भूजल बोर्ड की रिपोर्ट 2011 के अनुसार राजस्थान में सुरक्षित जल भंडार वाले विकास खंडों की संख्या कितनी है? 25। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान की वह प्रथम सिंचाई परियोजना, राजस्थान की प्रथम सिंचाई परियोजना जिसमें जल संरक्षण हेतु फव्वारा सिंचाई पद्धति को अपनाया गया, वो कौन सी परियोजना है? नर्मदा नहर परियोजना, नर्मदा नहर परियोजना। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में सेम समस्या से गंभीरतम प्रभावित जिले कौन से हैं? राजस्थान में सेम समस्या से गंभीरतम प्रभावित जिले कौन सी है? तो वो है हनुमानगढ़ और गंगानगर।
नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान में राजस्थान में भूजल की कौन सी समस्या विकराल रूप धारण करती जा रही है? वर्तमान में राजस्थान में भूजल की कौन सी समस्या विकराल रूप धारण करती जा रही है? अंध और धूसर क्षेत्र की बढ़ती संख्या। अंध और धूसर क्षेत्र की बढ़ती संख्या। नेक्स्ट, राजस्थान में सर्वाधिक क्षेत्र में सिंचाई किस स्रोत से होती है? राजस्थान में सर्वाधिक क्षेत्र में सिंचाई किस स्रोत से होती है? नलकूपों से। कौन से स्रोत से होती है? नलकूपों से। नेक्स्ट क्वेश्चन, भूजल की उपलब्धता तथा गुणवत्ता की दृष्टि से, भूजल की उपलब्धता तथा गुणवत्ता की दृष्टि से राजस्थान में सबसे ज्यादा चिंताजनक स्थिति किन जिलों की है? तो वो कौन से जिले हैं? नागौर और जयपुर। नागौर और जयपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में अंधः और धूसर क्षेत्रों की बढ़ती हुई संख्या के मद्देनजर भारत के केंद्रीय भूजल प्राधिकरण ने राज्य के किन प्रशासनिक खंडों में भूमिगत जल दोहन पर पूर्ण रोक लगा दी है? राजस्थान में अंधः अंधः एवं धूसर क्षेत्रों की बढ़ती हुई संख्या के मद्देनजर भारत के केंद्रीय भूजल प्राधिकरण ने राज्य के किन प्रशासनिक खंडों में भूमिगत जल दोहन पर पूर्ण रोक लगा दी है? तो कौन से है वो? बहरोड, भीनमाल, सूरजगढ़, धोंद और श्री माधोपुर। कौन कौन से हैं? बहरोड, भीनमाल, सूरजगढ़, धोंद और श्री माधोपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सी सिंचाई कौन सी सिंचाई परियोजना राजस्थान, पंजाब व हरियाणा राज्यों की संयुक्त परियोजना है? कौन सी सिंचाई परियोजना राजस्थान, पंजाब व हरियाणा राज, राज्यों की संयुक्त परियोजना है? तो वो कौन सी परियोजना है? व्यास परियोजना। ओके, ओके फ्रेंड्स, यहीं पे आज के ये प्रश्न यहीं पे समाप्त होते हैं। एक बार हम इसको रिवाइज कर लेते हैं जिससे आपको प्रश्न और अच्छे से याद हो जाएंगे।
Friends, please Edu Hub online classes को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि जो बच्चे इनसे Edu Hub Online Classes से नहीं जुड़े वो जुड़ सके और उनको बाकी बच्चों को भी फ़ायदा मिल सके। Please friends, Edu Hub Online Classes को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। चलो एक बार हम इसको रिवाइज कर लेते हैं। राजस्थान में नए जल संभर के चुनाव में से किस मानदंड को सर्वाधिक भारिता मतलब महत्व दी जाती है? तो वो कौन से क्षेत्र है जिसको महत्व दिया जा रहा है? तो वो क्षेत्र है ऐसे क्षेत्र जिसमें पेयजल की विकट कमी हो। कौन से क्षेत्र है जिसमें पेयजल की विकट कमी हो? नेक्स्ट, तीन चालू योजनाओं के समामेलन से प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजनाओं योजना ने जन्म लिया। इन तीन योजनाओं का क्या नाम था? ऐसी कौन सी तीन योजनाएँ थी? तो पहली योजना है त्वरित सिंचाई लाभ कार्यक्रम, दूसरी समन्वित जल ग्रहण प्रबंध कार्यक्रम और तीसरी है खेत में खेत पर जल प्रबंधन। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में किस परियोजना में प्रथम बार फव्वारा सिंचाई व्यवस्था को आवश्यक बनाया गया? राजस्थान में किस परियोजना में प्रथम बार फव्वारा सिंचाई व्यवस्था को आवश्यक बनाया गया? तो वो है नर्मदा कैनाल परियोजना। नर्मदा कैनाल परियोजना। नेक्स्ट क्वेश्चन, 11 जनवरी 2019 को रेणुका जी बहुउद्देशीय बाँध परियोजना हेतु समझौते पर हस्ताक्षर करने वाले राज्यों का उपयुक्त समूह है। कौन-कौन से राज्यों ने हस्ताक्षर किया था उनका कौन-कौन सा समूह है? हरियाणा, राजस्थान, उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड। उत्तराखंड। तीस आगे नेक्स्ट क्वेश्चन, इंदिरा गांधी का मुख्य नहर की लंबाई क्या है? इंदिरा गांधी मुख्य नहर की क्या लंबाई है? 445 किलोमीटर। कितनी लंबाई है इंदिरा गांधी की? इंदिरा गांधी मुख्य नहर की 445 kilometre. Next question, Rajasthan feeder नहर राजस्थान के किस जिले में प्रवेश करती है? राजस्थान फीडर नहर राजस्थान के किस जिले में प्रवेश करती है? तो हनुमानगढ़ जिले में। नेक्स्ट क्वेश्चन, पीपलवाड़ा लिफ्ट सिंचाई योजना अवस्थित है। पीपलवाड़ा लिफ्ट सिंचाई योजना अवस्थित है सवाई माधोपुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा जिला वाटरशेड नीरांचल परियोजना के अंतर्गत आता है? कौन सा जिला वाटरशेड नीरांचल परियोजना के अंतर्गत आता है? तो वो जिला है जोधपुर जिला। नेक्स्ट, कौन सी लिफ्ट नहर इंदिरा गांधी नहर पर बनाई गई पहली लिफ्ट नहर थी? तो वो कौन सी नहर है? कंवर सेन लिफ्ट नहर, कंवर सेन लिफ्ट नहर। नेक्स्ट, राजस्थान का धन्या सागर कहा जाने वाला क्षेत्र सिंचाई के लिए पानी कहाँ से लाता है? तो कहाँ से लाता है पानी? गंग नहर से। कहाँ से लाता है? गंग नहर से। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में मरुस्थलीकरण मरुस्थलीकरण के प्रसार को रोकने के लिए किस नहर के निकट हरित पट्टिका का विकास किया गया? तो कहाँ पे विकास किया गया? इंदिरा गांधी नहर। नेक्स्ट, शेखावटी के अंतःप्रवाही क्षेत्र में निर्मित कच्चे जल स्रोत को किस नाम से जाना जाता है? तो किस नाम से जाना जाता है? नाड़ा। नेक्स्ट, जाखम बहुउद्देशीय परियोजना राजस्थान के कौन से जिले में स्थित है? कौन से जिले में स्थित है? प्रतापगढ़। नेक्स्ट, इसरदा सिंचाई परियोजना, इसरदा सिंचाई परियोजना कहाँ पर स्थित है? कहाँ पर स्थित है? सवाई माधोपुर में। नेक्स्ट, किस नदी से ढोलपुर लिफ्ट सिंचाई परियोजना को पानी मिलेगा? किस नदी को मिलेगा? चंबल नदी को। नेक्स्ट, सेई परियोजना का संबंध, सेई परियोजना का संबंध किस बांध से है? जवाई बांध से। कौन से बांध से है? जवाई बांध से। नेक्स्ट, राज्य की बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजनाओं में सबसे बड़ी परियोजना कौन सी है? राज्य की बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना में सबसे बड़ी परियोजना कौन सी है? भाखड़ा नांगल परियोजना, भाखड़ा नांगल परियोजना। नेक्स्ट क्वेश्चन, नौहर नहर परियोजना को किस स्रोत से जल मिलता है? कौन से स्रोत से जल मिलता है? रावी व्यास। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान राज्य में पानी लेखा परीक्षा का मुख्य उद्देश्य क्या है? जल संबंध संरचनाओं की प्रभावोत्पादकता, रख रखाव और सुरक्षा।
क्या उद्देश्य है? जल संबंध संरचनाओं की प्रभावोत्पादकता, रख रखाव और सुरक्षा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश व राजस्थान की संयुक्त बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना कौन सी है? वो कौन सी परियोजना है? चंबल परियोजना। नेक्स्ट, राजस्थान की कौन सी शक्ति परियोजना राज्य के साझे स्वामित्व में है? तो वो है माही परियोजना। गरदड़ा गरदड़ा बृहद पेयजल गरदड़ा बृहद पेयजल परियोजना राजस्थान के किस जिले में, किस जिले से संबंधित है? कौन से जिले से संबंधित है? बूंदी। नेक्स्ट क्वेश्चन, पश्चिमी राजस्थान में सिंचाई हेतु किस नहर परियोजना का विकास किया गया? तो कौन सी परियोजना का विकास किया गया? इंदिरा गांधी नहर परियोजना। नेक्स्ट क्वेश्चन, झीलों के समूह में से किस समूह में इंदिरा गांधी नहर का पानी केवल पीने के उद्देश्य के लिए उपयोग में लाया जाता है? तो वो है झुंझुनू, सीकर, नागौर और बाड़मेर। नेक्स्ट, राजस्थान में इंदिरा गांधी नहर का प्रवेश बिंदु में कौन सा जिला है? प्रवेश बिंदु में कौन सा जिला है? हनुमानगढ़। नेक्स्ट, राणा प्रताप सागर सिंचाई परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो कौन सी नदी पर स्थित है? चंबल नदी पर स्थित है। राजस्थान में भारत के सतह जल का उपलब्ध प्रतिशत हिस्सा कितना है? एक पॉइंट एक छह प्रतिशत। नेक्स्ट, इंदिरा गांधी नहर का कौन सा उद्गम बांध है? Harike barrage, Harike barrage. Next, केंद्रीय भूजल भूजल बोर्ड की रिपोर्ट 2011 के अनुसार राजस्थान में सुरक्षित जल भंडार सुरक्षित जल भंडार वाले विकास खंडों की संख्या कितनी है? 25। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान की वह प्रथम सिंचाई परियोजना जिसमें जल संरक्षण हेतु फव्वारा सिंचाई पद्धति को अपनाया गया, कौन सी परियोजना है वो? नर्मदा नहर परियोजना। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में सेम समस्या से गंभीरतम प्रभावित झीलें कौन से हैं? वो झीलें हैं हनुमानगढ़ और गंगानगर।
नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में वर्तमान में भूजल की कौन सी समस्या विकराल रूप धारण करती जा रही है? तो वो कौन सा है? अंध और धूसर क्षेत्र की बढ़ती संख्या। अंध और धूसर क्षेत्र की बढ़ती संख्या के कारण भूजल की समस्या विकराल रूप धारण करती जा रही है। राजस्थान में सर्वाधिक क्षेत्र में सिंचाई किस स्रोत से की जाती है? तो नलकूपों से। नेक्स्ट, भूजल की उपलब्धता गुणवत्ता की दृष्टि से राजस्थान में सबसे ज्यादा चिंताजनक स्थिति किन जिलों की है? तो कौन से जिले हैं वो? नागौर व जयपुर। नागौर व जयपुर। राजस्थान में अंध व एवं धूसर क्षेत्रों की बढ़ती हुई संख्या के मद्देनजर भारत के केंद्रीय भूजल प्राधिकरण ने राज्य के किन प्रशासनिक खंडों में भूमिगत जल दोहन पर पूर्ण रोक लगा दी है? तो कहाँ रोक लगाई है? बहरोड, भीनमाल, सूरजगढ़, धोंद और श्री माधोपुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सी सिंचाई परियोजना राजस्थान, पंजाब व हरियाणा राज्यों की संयुक्त परियोजना है? तो कौन सी परियोजना है वो? व्यास परियोजना। ओके फ्रेंड्स, आज के क्वेश्चन यहीं पे ख़त्म होते हैं। कल फिर से और मैं क्वेश्चंस लेके आऊँगी आपके लिए, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Okay friends, have a nice day.